Good evening friends, welcome to my YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं Himachal Pradesh junior office assistant के लिए क्लास नंबर 17, जिसमें कि हम डिस्कस करने वाले हैं इंटरनेट के ऊपर एमसीक्यू। तो फ्रेंड्स, ये एमसीक्यू जो है वो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को शुरू।
तो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं class number 17 junior office assistant के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, all of the following are example of real security and privacy risk except. तो फ्रेंड्स, निम्नलिखित सभी वास्तविक सुरक्षा के उदाहरण हैं और गोपनीयता जोखिम के। तो फ्रेंड्स, इनमें से कौन सा आंसर जो है वो सही होगा? तो फ्रेंड्स, ये है आपका स्पैम। ऑप्शन नंबर 4 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। Question number second, the ability to recover and read deleted or damage file from a criminal computer is an example of a law enforcement facility called. तो फ्रेंड्स, हटाए गए या क्षतिग्रस्त फाइलों को पुनः प्राप्त करने और पढ़ने की क्षमता एक अपराधी के कंप्यूटर में एक कानून प्रवर्तन का एक पूर्व पर्याप्त कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, किसे कहा जाता है जो, जो भी हमने डैमेज फाइल को रिकवर करना हो तो फ्रेंड्स उसे कहा जाता है आपका कंप्यूटर फोरेंसिक। तो ऑप्शन नंबर 1 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, the difference between people with access to computers and the internet and those without this access is known as. तो फ्रेंड्स, कंप्यूटर तक पहुंच, पहुंचने वाले लोगों के बीच अंतर और इंटरनेट और इस पहुंच के बिना उन लोगों को रूप में माना जाता है। तो फ्रेंड्स, क्या माना जाता है इनको? तो फ्रेंड्स, ये माना जाता है आपका digital divide. Option number second जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, which of the following is a web browser. तो फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से एक वेब ब्राउजर है। तो फ्रेंड्स, इनमें से कौन सा एक वेब ब्राउजर है? तो फ्रेंड्स, ये जो है फायरफॉक्स जो है वो एक वेब ब्राउजर है, बाकी जो है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, the internet allows you to. तो फ्रेंड्स, इंटरनेट आपकी इसकी अनुमति देता है। तो फ्रेंड्स, इंटरनेट आपको किसकी अनुमति देता है? तो फ्रेंड्स, इंटरनेट जो है वो आपको सेंड इलेक्ट्रॉनिक मेल की, व्यू वेब पेजेस की, connect to servers all around the world की। तो फ्रेंड्स, ऑल ऑफ these जो है इसका सही आंसर होगा। Question number 6, trunk email is also called. तो फ्रेंड्स, टंक ईमेल को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, टंक ईमेल को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, टंक ईमेल को हम जो है वो स्पैम ईमेल भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the most common way to get a virus in your computers hard disk. अपने में वायरस लाने का सबसे आसान तरीका कंप्यूटर की हार्ड डिस्क में क्या है? तो फ्रेंड्स, ये है आपका By emailing opening emails. तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, what is an email attachment. Email attachment क्या है? तो फ्रेंड्स ईमेल अटैचमेंट जो है वो a separate document from another program sent along with an email message. तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, which of the following are all considered advantage of email. निम्नलिखित में से कौन से सभी फायदे माने जाते हैं ईमेल में? तो फ्रेंड्स ईमेल में जो अब कौन कौन से जो सभी फायदे माने जाते हैं, तो फ्रेंड्स ये माने जाते हैं आपके convenience, speed of delivery, generality and reliability. तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, the work done on the internet is called. Internet पर किए जाने वाले कार्य को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इंटरनेट पर किए जाने वाले कार्य को हम सर्फिंग कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, sending an email is similar to. तो फ्रेंड्स ईमेल भेजना किसके समान है? तो फ्रेंड्स ईमेल भेजना जो है वो एक राइटिंग के लेटर के समान है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। Question number eleven, sending an email is similar to. तो फ्रेंड्स ईमेल भेजना जो है वो किसके समान है? तो फ्रेंड्स ईमेल भेजना जो है वो आपका राइटिंग के लेटर के समान है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, the also called the web contains billions of document. तो फ्रेंड्स डैश को वेब भी कहा जाता है जिसमें अरबों दस्तावेज होते हैं। तो फ्रेंड्स किसे कहा जाता है ये? तो फ्रेंड्स ये कहा जाता है आपका वर्ल्ड वाइड वेब को। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। Question number thirteen, choose the web browser among the following. तो फ्रेंड्स निम्नलिखित में से एक वेब ब्राउजर चुने। तो फ्रेंड्स इनमें से कौन सा एक वेब ब्राउजर है? तो फ्रेंड्स ये है आपका नेटस्केप नेविगेटर। तो ऑप्शन नंबर फाइव जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen, the show all the websites and page that you have visited over a period of time. तो फ्रेंड्स आपके पास मौजूद सभी वेबसाइटों और पृष्ठों को दिखाता है समय की अवधि में दौरा किया। तो फ्रेंड्स ये कौन सा ऑप्शन जो है वो सही होगा जो आपकी सभी वेबसाइट्स एंड वेब पेजेस को दिखाता है? तो फ्रेंड्स ये दिखाता है आपका हिस्ट्री लिस्ट। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifteen, in the URL H T T P W W W dot Google dot com the portion labelled H T T P is the. तो friends U R L H T T P में लेबल भाग क्या है? तो फ्रेंड्स जो लेबल भाग है वो है आपका डोमेन नेम। तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixteen, a repair for a known software bug usually available at no charge on the internet is called a. तो फ्रेंड्स एक ज्ञात सॉफ्टवेयर बग के लिए मरम्मत आमतौर पर उपलब्ध नहीं है, इंटरनेट पर चार्ज क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स ये चार्ज कहलाता है आपका पैच। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, a website address is a unique name that identify a specify specific on the web. एक वेबसाइट का पता एक अनूठा नाम है जो एक की पहचान करता है, वेब पर विशिष्ट है। तो फ्रेंड्स क्या है ये? तो फ्रेंड्स ये आपका वेबसाइट। तो ऑप्शन नंबर 4 जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, eighteen, a word in a web page that when checked clicked open another document is called. एक वेब पेज का एक शब्द को क्लिक करने पर खुलता है और एक दस्तावेज कहा जाता है। तो फ्रेंड्स इसे क्या जा-, कहा जाता है? तो फ्रेंड्स ये कहा जाता है आपका हाइपरलिंक। तो ऑप्शन नंबर 1 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 19, when sending an email the lines describe the content of the message. तो फ्रेंड्स ईमेल भेजते समय लाइन वर्णन करती है सम-, अ, संदेश की सामग्री को। तो फ्रेंड्स जो लाइन आपका कंटेंट, अ, डिस्क्राइब, कौन सी लाइन जो है वो डिस्क्राइब करती है आपका कंटेंट ऑफ मैसेज को? तो फ्रेंड्स ये डिस्क्राइब करती है आपकी सब्जेक्ट। तो ऑप्शन नंबर 5 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। Question number 20, which of the following is an example of connectivity. तो फ्रेंड्स इनमें से जो कनेक्टिविटी का कौन सा उदाहरण है? तो फ्रेंड्स इनमें से जो है वो कनेक्टिविटी का उदाहरण है इंटरनेट। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, the process of connecting to the internet account is. Internet खाते से जुड़ने की प्रक्रिया है। तो फ्रेंड्स इंटरनेट खाते से जुड़ने की कौन सी प्रक्रिया है इनमें से? तो फ्रेंड्स ये है आपकी लॉगिन। तो ऑप्शन नंबर 3 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। और फ्रेंड्स आपके जो है लास्ट 15 दिन बचे हैं, तो आप जितने से जितने ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे उतना ही आपके लिए फ़ायदा होगा। तो एग्ज़ाम जो है वो आपका 21 को है, आप सभी जानते ही हैं। तो फ्रेंड्स जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन करोगे उतना ज़्यादा आपका लिए बेनिफिट होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 22, एक commonly used graphic format for the web is. Web के लिए आमतौर पर उपयोग किया जाने वाला ग्राफिक प्रारूप है। तो फ्रेंड्स वेब के लिए कौन सा ग्राफिक प्रारूप जो है वो यूज़ होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका गिफ। ऑप्शन नंबर 4 जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 23, the H T M L code written in a text editor to make web pages. Web page बनाने के लिए टेक्स्ट एडिटर में लिखा गया एच टी एम एल कोड। तो फ्रेंड्स कौन सा ये कोड होगा? तो फ्रेंड्स ये होगा आपका सोर्स कोड। ऑप्शन नंबर 3 जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 24, if you receive an email from someone you do not know what should you do. यदि आप किसी ऐसे व्यक्ति से ईमेल प्राप्त करते हैं जिसे आप नहीं जानते तो आपको क्या करना चाहिए? तो फ्रेंड्स तब आपको करना चाहिए delete it without opening it. तो फ्रेंड्स जब भी आप किसी अननोन पर्सन की आपको मेल आती है तो आपको उसको डिलीट कर देना है विदाउट ओपनिंग के, क्योंकि आपको पता है कि जब भी हम किसी अननोन मेल पे जो है वो हम ओपन करते हैं तो हमारे अकाउंट की जो वो सारी इन्फॉर्मेशन भी कई बार लीक हो जाती है। तो बहुत से फ्रॉड भी हो रहे हैं इस तरीके से। तो फ्रेंड्स इस तरीके का जो है वो आपने ध्यान रखना है, किसी की भी अननोन जो ईमेल होती है उसको ओपन नहीं करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, is collection of web pages and is the very first page that we see on opening of a website. तो फ्रेंड्स वेब पृष्ठों का संग्रह है और बहुत पहला पृष्ठ है कि हम एक वेबसाइट खोलने से पहले देखते हैं। तो फ्रेंड्स क्या देखते हैं हम? तो फ्रेंड्स ये देखते हैं हम वेबसाइट एंड होम पेज। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 26, when we run a program in HTML coding is used as a backend and work as fronted. तो फ्रेंड्स जब हम एचटीएमएल कोडिंग में एक प्रोग्राम चलाते हैं तो डैश का उपयोग किया जाता है बैकएंड और डैश वर्क फ्रंटेड के रूप में। तो फ्रेंड्स किसका उपयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये किया जाता है आपका नोटपैड और इंटरनेट एक्सप्लोरर का। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 27, one advantage of dial up internet access is. तो friends dial up internet access का एक फ़ायदा है। तो फ्रेंड्स क्या फ़ायदा है डायल अप इंटरनेट एक्सेस का? तो फ्रेंड्स ये है आपका इट यूटिलाइज ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। और फ्रेंड्स आपको इन सभी क्लासों की अगर पीडीएफ चाहिए हो तो आप मुझे मेरे टेलीग्राम ग्रुप jk by dinesh पे ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको वहाँ पे उसकी सभी की पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर दूंगा। तो friends question number 28, what is the term for unshortlisted email. तो फ्रेंड्स अनचाही ईमेल के लिए शब्द क्या है? तो फ्रेंड्स अनचाही ईमेल के लिए जो शब्द है वो है आपका स्पैम। ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 29, the code for a web page is written using. तो फ्रेंड्स एक वेब पेज के लिए कोड का उपयोग कर लिखा है। तो फ्रेंड्स कौन सा कोड का उपयोग होता है एक वेब पेज के लिए? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। तो friends small application program that run on a web page and may ensure a form, form is completed properly provide animation are known as. तो फ्रेंड्स छोटे अनुप्रयोग प्रोग्राम को जब वेब पेज पे चलाते हैं तो एक सुरक्षित सुनिश्चित कर सकता है कि कोई फॉर्म ठीक से पूरा हो गया है या एनिमेशन प्रदान किया गया है। तो फ्रेंड्स कौन जो है वो उसको ठीक ढंग से वो सुनिश्चित करेगा? तो फ्रेंड्स ये करेगा आपका फ्लैश। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर्स। आई होप आपको पसंद आए होंगे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। तो थैंक यू।